आज की नोटिफिकेशन को देख के बच्चे कहेंगे कि वक्त बदल दिए, जज्बात बदल दिए, सब कुछ बदल दिया। ये नोटिफिकेशन जो है ये इसी तरह की नोटिफिकेशन है। NMC बिल जो है वो वापस हो चुकी है या पार्शियली वापस हो चुकी है। देखिए इसके बारे में मैं आपको बताता हूं कि इससे पहले क्या हुआ था कि कुछ दिन पहले नोटिफिकेशन आई थी सितंबर में कि हर वन मिलियन पॉपुलेशन यानी हर दस लाख के पॉपुलेशन पे सौ एमबीबीएस की सीट होनी चाहिए और उससे ज़्यादा अगर किसी स्टेट पे सीट्स है तो वहां जो है वो नए कॉलेजेस नहीं खुलने दिए जाएंगे। इससे बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू होती है, इसी बात से प्रॉब्लम शुरू होती है। सबसे पहली प्रॉब्लम क्या कि southern states, for example Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Telangana, यहाँ जो है वो इस रेशियो से ज़्यादा सीट है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ले आंध्र प्रदेश जिसकी पॉपुलेशन है एट करोड़ और जो वहाँ एमबीबीएस सीट्स हैं वो मोर देन एट थाउजेंड है। सिमिलरली अगर हम बात कर ले तेलंगाना की, वहाँ वहाँ पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जो सीट होनी चाहिए उससे ज़्यादा सीट्स है। वहीं बात कर ले अगर नॉर्दर्न स्टेट्स की, फॉर एग्जांपल बिहार ले लेते हैं, उत्तर प्रदेश ले लेते हैं, अगर इन दोनों को मिला दो तो दोनों के सीट्स अगर मिला दो तो भी ये पांच हजार से ज्यादा नहीं होने वाले हैं। लेकिन रिक्वायरमेंट कितनी है, दस लाख पॉपुलेशन पे सौ एमबीबीएस सीट, यानी कि एक करोड़ पे एक हजार। बिहार अकेले बिहार की पॉपुलेशन कितनी है, बारह करोड़, और उत्तर प्रदेश की उन्नीस करोड़। अगर हम इन दोनों को जोड़ ले, उन्नीस प्लस बारह यानी इकतीस, इकतीस करोड़। इकतीस करोड़ को अगर हम लोग देखें तो it is thirty one thousand seat, और सीट है कितने, छह हजार सीट। तो फायदा किनको होने वाला था, नॉर्दर्न स्टेट्स को होने वाला था। साउदर्न स्टेट्स में तो मेडिकल कॉलेजेस को बंद कराने की नौबत आ चुकी थी, या जो एग्जिस्टिंग मेडिकल कॉलेजेस है उसमें सीट कम करने पड़ते। ये सारी प्रॉब्लम थी जिसके कारण अभी के लिए इसको नीचे कर दिया गया। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको हमेशा के लिए नीचे किया गया है। आप देख सकते हैं इसमें, आप देख सकते हैं यहाँ की ट्वेंटी यहां दिया हुआ है कि it is it shall be implemented from, सबसे लास्ट वाली लाइन आप देखिए, it shall be implemented from academic year 2025-2026, यानी 2025-26 से ये इंप्लीमेंट होने वाला है। अब आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन एंड आंसर सीरीज पे कि बहुत सारे बच्चे मुझसे क्वेश्चन पूछे थे कि सर ये बता दीजिए कि आ, मुझे कुछ प्रॉब्लम है उसका आंसर दे दीजिए। अब उसके प्रॉब्लम जो थे वो बड़े बड़े थे। आइए क्यू एंड ए सेक्शन में हम देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, सर पढ़ाई के साथ रिलेशनशिप कैसे मैनेज करें? तो पढ़ाई के साथ रिलेशनशिप कैसे मैनेज करें, देखो ये रिलेशनशिप वाली चीज़ें होती है ना वो इमोशनल होती हैं, तो इमोशनल जो भी चीज़ होती है ना वो पर्सनल चीज़ होती है, उसमें पर्सनल डिसीजन लेनी चाहिए। लेकिन मेरी अगर मानो तो मुझे लगता है कि जैसे कुछ दिन पहले तक, जैसे फॉर एग्जांपल दो दिन पहले, दो दिन पहले ही या चौदह नवंबर को कह लें, जिसके साथ तुमने चिल्ड्रंस डे बनाया था बाबू सोना करते हुए, अगर मौसम बदल गया, यही जो सर्दी है ये वसंत में आ गई, कन्वर्ट हो गया, और फरवरी तक जाते जाते उसका मन कर गया कि उसे तैयारी करना है, और मई में उसने मेडिकल कॉलेज कोई जीएमसी में ले लिया, तो जहां पर तुम अभी बैठे हो ना, तुम उसी का वीडियो देख रहे होगे, उसी का वीडियो लाइक करके कमेंट कर रहे होगे, तो तुम्हारे उसमें अंतर यही हो जाएगा। ये क्वेश्चन था दिव्या का। तो दिव्या बाबू, हर किसी का जो ये होता है ना, भाग्य होता है ना, वो सूर्यवंशम के हीरा ठाकुर जैसे नहीं होता।
तो रिलेशनशिप सब जो है वो सब तुम्हारे पास अभी पूरा जीवन पड़ा हुआ है और मैनेज करना है तो कर लो, इसमें कोई बात नहीं है। और अगर रिलेशनशिप मैनेज करना इतना आसान होता पढ़ाई के साथ साथ तो बहुत कुछ होता आजकल, है ना। दूसरा क्वेश्चन ये है कि आ, अच्छा आप अच्छा पढ़ाते हैं या मिस्टर सर, मैं किसको फॉलो करूं? ऑफ कोर्स ये बात है, मिस्टर सर जो है वो बहुत फेमस हैं, मनीष राज सर। मैंने उनका वीडियो नहीं देखा है आ, क्योंकि टाइम मुझे कम मिलता है, मुझे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों पढ़ाना होता है, ऑफलाइन में भी क्लासेस लेने पड़ते हैं मुझे, तो मैं उनका लेक्चर नहीं देखा हूँ। लेकिन ऑफकोर्स ये बात है, जिस व्यक्ति का इतना नाम हो वो अच्छा ही पढ़ाता होगा। और बहुत कम है लोग ऐसे होते हैं जो यूट्यूब पे फ्री में इतने सारे लेक्चर्स अपलोड करते हैं, तो ऑफकोर्स ये बात है मिस्टर सर एक अच्छे टीचर हैं, अगर आप उनको फॉलो करते हैं तो ऑफकोर्स ये बात उन्हें फॉलो ही कीजिए, ठीक है। तीसरे आ जाते हैं कि मैं शर्म से घर से बाहर नहीं निकल पाता हूँ, जोया कह पाती हूँ, ये जोया का क्वेश्चन था। और क्या है कि ड्रॉपर्स में भी कुछ तरह के ड्रॉपर्स होते हैं। एक तो ड्रॉपर्स होते हैं जो मतलब जिसके 300 या 250 मार्क्स आते रहते हैं, तो उनका कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन जिसका 560 या 570 या 600 के करीब आता है और उसको एडमिशन नहीं मिलता है ना, तो जैसे ही उसके इतने मार्क्स आते हैं, अब पेरेंट्स को तो पता नहीं रहता है कि इतने सारे एक्सपेक्टेड कट ऑफ, बहुत सारे लोग बता देते हैं कि इतना एक्सपेक्टेड कट ऑफ है 600 या 610। अब उस बेसिस पे पेरेंट्स क्या बोलते हैं कि मेरे बच्चे का मेडिकल कॉलेज में हो गया। यहीं से सारी प्रॉब्लम शुरू होती है। जब आस पड़ोस के लोग सुनते हैं तो दो क्षण के लिए उसको सर पे बिठा लेते हैं। जब सर पे उसको बैठा लेते हैं तो प्रॉब्लम ये हो जाता है कि अब जब सच में उसका एडमिशन कहीं नहीं हो जाता है, हो पाता है, क्योंकि 600 मार्क्स पे एडमिशन इस साल नहीं हुआ है, तो अगर नहीं हो पाता है तो उसके बाद ये प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है कि लोग बाहर निकलते ही बहुत सारे बहुत अलग अलग तरह से चिढ़ाते हैं। ये चिढ़ाते अगर नहीं भी हैं तो एक मेंटल जो है ना वो चारों तरफ से एक वो बन जाता है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, शर्म से बाहर निकलने की क्या बात है। ये तो बहुत अच्छी बात है ना कि आपने 560, 600 स्कोर किया है, तो ये तो बहुत बड़ी बात है। It is very nice thing, ये बहुत बड़ी बात है आपके लिए कि ये एक बहुत सारे लोग नहीं ला पाते हैं इतने सारे मार्क्स। तो ज़रूरी है कि हम लोग आगे वाली चीज़ पे फोकस करें, अपने लक्ष्य पे फोकस करें और उसे ही बहुत अच्छा करें, यानी NEET 2024 में हम लोग अपना बेस्ट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि नीट के लिए कैसे पढ़ाई करनी है, नीट के लिए कैसे पढ़ाई करनी है। तो ये एक itself it is a very big question, इसका बहुत बड़ा आंसर हो सकता है कि कितने देर पढ़ाई करनी है, टाइम टेबल क्या होगा, वो सारी चीज़ें डिटेल में किसी और वीडियो में मैं कर दूंगा। अभी के लिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ऑलवेज रिमेंबर, बायोलॉजी और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो होता है ना उसको एक तरीके से पढ़ना है, यानी एनसीईआरटी लाइन में लाइन इन दोनों को कवर करना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आप एक, अगर आप एक ड्रॉपर हैं, ऑफकोर्स ये बात है, अगर आप तुम ड्रॉपर हो तो तुम्हें इस बात का पता होगा, लेकिन जो नए वाले बच्चे हैं, फ्रेशर है, उनको मैं बताना चाहता हूं कि बायोलॉजी और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो है उसके लिए तुम्हें एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए क्या करना है कि एक, एक वो जो चार्ट पेपर जिसे कहते हैं, पाँच या दस रुपये में मार्केट में देता है, उस उस पर क्या करना है, एक मार्कर लेना है दस रुपये वाला, और उस पर क्या करना है, जितने भी नेम रिएक्शंस हैं वो सारे लिख लेने हैं। लिख लेने हैं मतलब लिख लेने हैं, ताकि जब भी तुम्हारा आंख उस पर पड़े तुमको पता चले कि ये रिएक्शन जो है इसमें मेरे माइंड में प्रॉब्लम चल रहा है, इसे ये मुझे याद नहीं हो पा रहा है। तो तुम क्या करोगे, फिर से रिवाइज करोगे। And always remember reverse engineering, यानी अगर तुम प्रॉब्लम से सॉल्यूशन की तरफ जाते हो ना तो वो हमेशा तुम्हें याद रहता है। तो प्रॉब्लम क्या है कि तुम्हें वो याद नहीं है, वो नेम रिएक्शन जो है वो तुम्हें याद नहीं है, और सॉल्यूशन क्या है कि तुम कंसेप्ट फिर से पढ़ लिए, तुम नोट्स उल्टाए और उसे पढ़ फिर से पढ़ लिए। तीसरा आता है फिजिकल केमिस्ट्री और फिजिक्स। फिजिकल केमिस्ट्री और फिजिक्स के लिए वन पेज फार्मूला नोट्स, जब चैप्टर कंप्लीट हो जाए उसके बाद प्रैक्टिस करना है हर दिन पचास क्वेश्चन का। फिजिक्स के लिए तीन चैप्टर्स यानी वेक्टर्स, यूनिट एंड डायमेंशन और बेसिक मैथमेटिक्स, ये तीनों चैप्टर्स बिना कवर किए एक चैप्टर आगे का नहीं पढ़ना है। रीजन क्या है कि ये तीनों चैप्टर जो हैं वो लैंग्वेज ऑफ फिजिक्स हैं, क्योंकि ये तीनों चैप्टर नहीं पढ़ोगे तो आगे कंफ्यूज हो गए, आगे परेशान हो गए, परेशान हो गए तो उसका कोई उपाय नहीं है। दूसरी बात, केमिस्ट्री के लिए चार चैप्टर्स यानी some basic concept of chemistry, periodic table जिसे कहते हैं classification of elements on the basis of periodicity, तीसरा हो गया तुम्हारा केमिकल बॉन्डिंग, और चौथा हो गया स्ट्रक्चर ऑफ एटम। ये चारों चैप्टर्स जो हैं it is very quite essential. ये चारों चैप्टर को कवर कर लो, उसके बाद जितने सारे चैप्टर्स हैं वो सभी चैप्टर्स जो है वो स्टैंड अलोन चैप्टर हैं, चाहे वो फिजिकल केमिस्ट्री के हो, इनऑर्गेनिक के हो, किसी के भी हो। अगर तुम मान चलो केमिकल बॉन्डिंग पढ़ लिए, तुम एस ब्लॉक नहीं पढ़े, पी ब्लॉक पढ़ो, सीधा पढ़ो ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जरूरी क्या है, फिजिक्स के तीन चैप्टर्स और केमिस्ट्री के चार चैप्टर्स, उसको सही से पढ़ना है, और बायोलॉजी और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन की तरह फॉलो करना है। लाइन बाय लाइन जब मैं कह रहा हूँ तो वो सिर्फ लाइन बाय लाइन नहीं कि वो पढ़ लिए, नहीं, बिल्कुल नहीं। आपको क्या करना है, बिटवीन द लाइन्स पढ़ना है, उसको कनेक्ट करना है, कनेक्टिंग द डॉट्स, उसे हम कहते हैं एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन। इसे नहीं कि वो जो लिखा है उसको पढ़ लिए। फॉर एग्जाम्पल लिविंग वर्ल्ड जब हम पढ़ते हैं तो शुरुआत में ही रहता है कि what is life, what is the goal of life. तो ये क्या है, गोल ऑफ लाइफ क्या है, साठ साल के बाद ना, साठ साल के बाद ना हमें जानना है वो आध्यात्म की बातें, सारी तरह की बातें कि हाँ मतलब जीवन का सच क्या है, ठीक है, वो एक समय के बाद होता है। लेकिन एनसीईआरटी नीट में क्वेश्चन तो ये नहीं आता है जीवन का सच क्या होता है। हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है लेटर पार्ट, यानी जो उसका प्रैक्टिकल पार्ट है वो पढ़ना है हमें। तो बिटवीन द लाइन्स हमें पढ़ना है, समझ गए आप। इसी के साथ क्यू एन ए सेशन खत्म हुआ मेरा। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो उसका मैं आंसर नहीं दे पाया हूँ, लेकिन ठीक है, आ, मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। Thank you so much and God bless you.